असम पूर्वोत्तर का वो राजी जो आज कल दो वजह से सुर्ख्यों में छाया हुआ है पहली वजह है प्रकृती की आपदा और दूसरी वजह है गोल्डन गर्ड एक तरफ जहां भीशन बाड की वजह से पूरा असम त्राही त्राही कर रहा है दूसरी तरफ उसी असम की 18 साल की एक लड़की साथ समुंदर पार फिनलैंड और पोलैंड में एक के बाद एक तिरंगा लहराए जा रही है ये लड़की है हिमादास जिस वक्त पूरा देश भारत के वालकप से बाहर होने का शोक मना रहा था उस वक्त एथलीट हिमादास दुनिया भर के दिगज विरोधियों को रनिंग ट्राक पर पचाड कर गोल्ड जीत रही थी शांदार फर्म में चल रही हिमादास महस 15 दिनों में ही चार गोल्ड मैडल जीत कर पूरे भारत को जश्न का मौका दे चुकी है दो जुलाई से जारी हिमादास का गोल्डन सफर अभी तक जारी है पहला गोल दो जुलाई को हिमा ने पोजनान एथलेटिक्स ग्रांड प्रिक्स में 200 मीटर रेस में हिस्सा लिया था उन्होंने 23.65 सेकंड में उस रेस को पूरा कर गोल्ड जीता था तीसरा गुर्ड, हिमा ने 13 जुलाई को चेक रिपब्लिक में हुई क्लांदो मेमोरिल एथलेटिक्स में महिलाओं की 200 मीटर रेस को 23.4 सेकेंड में पूरा किया हिमा दास ने 17 जुलाई को चेक गड़राजी में हुए टाबोर एथलेटिक्स टॉर्नमेंट में 200 मीटर इवेंट की हुई रेस को 23.25 सेकेंड में पूरा करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया हिमा दास ने इस चीत के बाद ट्वीट कर कहा आज 200 मीटर में फिर एक स्वन जीता और टाबोर में अपना समय बहतर करके 23.25 सेकेंड किया हिमा की सेतिहासिक उपलब्धी पर खेल मंत्री किरन रिजीजु ने बधाई देते हुए कहा हमारी गोल्डन गर्ल ने फिर कर दिखाया हिमा दास ने 200 मीटर रेस में एक और गोल्ड जीता और 23.25 सेकेंड के साथ अपने समय में भी सुधार किया कौन है हिमा दास? हिमा दास असम के नगाउं जिले के धिंग गाउं की रहने वाली है साधारन किसान परिवार में जन्मी हिमा दास के पिता चावल की खेती करते हैं वो अपने परिवार के छे बच्चों में सबसे छोटी हैं हिमा पहले लड़कों के साथ फुटबॉल खेलती थी और एक स्ट्राइकर के तौर पर अपनी पहचान बनाना चाहती थी उन्होंने दो साल पहले ही रेसिंग ट्राक पर कदम रखा था और आज हिमा दास विश्विस्तर पर ट्राक्स परधा में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय खिलाडी है साथ 2018 में हिमा दास नेतिहास रचते हुए IAAF World Under 20 Athletics Championship के 400 मीटर फाइनल में ये गोल्ड मेडल अपने नाम किया था ट्राक इविंट में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट हिमा दास की उपलब धी कितनी बड़ी थी इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि खुद पिये मोदी ने बनारस के एक रैली में हिमा दास की तारीफ की थी असम के नौगाउं जिले के बिंग गाम की एक छोटी सी बेटी हिमा दास उसने कमाल कर दिया उस स्टेडियम में जो कॉमेंटेटर थे उनके लिए भी अजूबा था कि विश्वच चेंपियोनों को पछाड करके हिंदुस्तान के एक बेटी हर सेकंड आगे बढ़ रही है और वो कॉमेंटेटर इस एक्साइटमेंट से बोल रहे थे किसी भी हिंदुस्तानी का सीना चोड़ा हो जाए और बाद में आपने देखा होगा कि हिमा दास एक बहुत बड़ा काम कर दिया था भारत का नाम रोशन कर दिया था और यह तय हुआ को जीत गई है तो अपने हाथ उठा करके वो तिरंगे जंडे की प्रतिशा करते हुए दोड रही थी और जैसे तिरंगा जंडा आये उसके लिए वो बेसबरी से इंतजार कर रही थी और तूसरा वो मन में जीत लेकर के बैठी थी विजय के साथ जैसे ही उसने तिरंगा जंडा रहराया साथ साथ अपना असम्या गमचा भी गले में डालना नहीं भुली और जब उसको मेडल मिल रहा था जब वो खड़ी थी हिंदुस्तान का तिरंगा जंडा ले रहा था और जंगण मन शुरू हा आपने देखा होगा हिमादास से पहले भारत की किसी महिला या पुरुष खिलाडी ने जूनियर या सीनियर किसी भी स्तर पर विश्व चांपियन्शिप में गोल्ड नहीं जीता है फ्लाइंग सिख के नाम से मशूर वेटरन एथलीट मिलखा सिंग और पीटी उशा भी एक अमाल नहीं कर पाये थे इस उपलब्धी के करीब एक साल बाद हिमादास ने 2 जुलाई से 17 जुलाई के बीच चार गोल्ड मेडल जीत कर पूरी दुनिया को भारत की ताकत का एहसास करा दिया झाल झाल